आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं चाणक्य के बारे में, क्योंकि चाणक्य के संबंध में हमारे देश में बहुत सा विवाद है। कुछ लोग ये कहते हैं कि चाणक्य एक ऐतिहासिक पात्र है, कुछ लोग कहते हैं कि चाणक्य एक मिथ्य पात्र है। तो इसकी सच्चाई क्या है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने का प्रयास करूंगा। इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक किताब खोल के दिखाने वाला हूं जिसमें चाणक्य के बारे में क्या लिखा है वो मैं आपको दिखाऊंगा। इस बुक को चैनल ओनर के पास काफी समय पहले किसी सब्सक्राइबर्स ने PDF के माध्यम से भेजा था और उनसे ये प्रश्न किया था कि इसमें चाणक्य के बारे में जो जानकारी दी गई है उसमें कितनी सच्चाई है, कृपया बताएं। तो इस किताब के अंदर जो चाणक्य के बारे में बात की गई है उसमें कितनी सच्चाई है मैं उस पर चर्चा करने वाला हूं इस वीडियो के अंदर। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो ये है वो किताब जिसका नाम है भ्रम का पुलिंदा, राजीव पटेल की है ये। इसमें चाणक्य के बारे में क्या कहा गया है वो मैं आपको बताऊंगा। अगर आप लोग इस बुक को पढ़ना चाहते हैं तो इसकी जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स, कमेंट बॉक्स और चैनल के Telegram पे आपको मिल जाएगी, तो वहां से मंगवा के आप इसे पढ़ सकते हो। तो पेज नंबर है चौंतीस, भ्रम का पुलिंदा, ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। यहाँ से चाणक्य के बारे में एक जानकारी इसमें दी गई है, उस पर बात करते हैं। भ्रमशील समुदाय को, यहाँ पर भ्रमशील समुदाय किसको कहा गया है? जो चाणक्य को एक ऐतिहासिक पात्र मानते हैं उन्हें कहा गया है, ये आपको ध्यान रखना है। भ्रमशील समुदाय को चंद्रगुप्त मौर्य की शौर्य गाथा वाली सारी जानकारी अंग्रेजी सरकार के आने के बाद प्राप्त होती है। ये बात बिल्कुल सही है। अंग्रेजों से पहले हमारे यहाँ अशोक को कोई नहीं जानता था, चंद्रगुप्त मौर्य को कोई नहीं जानता था, चाणक्य को कोई नहीं जानता था। आज आपको bharat में अशोक के वंशज भी मिल जाएंगे, चंद्रगुप्त मौर्य के वंशज भी मिल जाएंगे, साथ में चाणक्य के वंशज भी मिल जाएंगे। आगे लिखा है, यही वजह है कि अंग्रेज के पूर्व काल में भ्रामकों द्वारा गढ़ी गई किसी कहानी में चाणक्य की कोई गाथा वाली कहानी नहीं है। कहने का मतलब है कि अंग्रेजों से पहले चाणक्य की जो गाथा वाली कहानी है वो दिखाई नहीं देती है। लेकिन जब अंग्रेजी विद्वानों द्वारा मौर्य शासन की जानकारी इस प्रकार से बताई गई तो भ्रामकों में खलबली मच गई कि बगैर भ्रामकों के सहयोग से कोई इतना बड़ा शासक कैसे बन गया। अगर बन भी गया तो अब यह अच्छी बात नहीं है। उस जानकारी को अब विकृत करना ही होगा। साथ ही उस प्रामाणिक वीरता का सारा श्रेय किसी भ्रम वंश के पात्र को जाना चाहिए। बस इसके बाद भ्रमशील समुदाय द्वारा मौर्य काल के महान संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में नीति निर्धारण हेतु भ्रमशील समुदाय का एक काल्पनिक पात्र चाणक्य को प्रबंधक के रूप में उदय कराया जाता है। ऐसा मैं नहीं, बल्कि चाणक्य के बारे में मिला घुसपैठिया प्रमाण कहता है। ऐसे इस पात्र के बारे में विस्तार पूर्वक जानकारी मैंने सम्यक प्रकाशन से प्रकाशित पुस्तक बुद्धिजीवियों का षड्यंत्र में मेगस्थनीज के हवाले से दी है, जिसे आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर एक बुक की चर्चा आ रही है, बुद्धिजीवियों का षड्यंत्र। इस बुक में इन्होंने और जो जानकारी है चाणक्य के संबंध में वो दी है, क्योंकि मेगस्थनीज उसी समय में भारत आए थे और मेगस्थनीज की एक बुक है इंडिका, उसमें चाणक्य नाम के व्यक्ति का कहीं कोई जिक्र है नहीं, जो कि उसी समय की बुक मानी जाती है। लेकिन बाद में एकदम से चाणक्य का उदय हो जाना और चाणक्य के द्वारा जो किताबें लिखी गई हैं उनमें ये कहा जाना कि ये मौर्य काल में लिखी गई हैं, लेकिन जब उनका अध्ययन किया जाता है तो मौर्य काल के बारे में उनमें कोई जानकारी प्राप्त नहीं होती है। आगे लिखा है, फिर भी कुछ बातों पर यहाँ भी चर्चा करेंगे। ऐसे भ्रमशीलों की यह पुरानी आदत रही है। उनके समुदाय की आठवीं शताब्दी से पूर्व जो भी गपोड़ वह सब घुसपैठ द्वारा ही निर्मित है। दूसरे राजपूत और मुगल काल के दरबार में रहे भ्रमभाट दरबारियों की प्रसिद्धि जग जाहिर है। इसमें भी भ्रामकों की सबसे बड़ी विश्वविख्यात गुणवत्ता अकबर के दरबार में रहे नवरत्नों में बीरबल टोडरमल के परम मित्र तुलसीदास के बारे में जग जाहिर है। प्रामाणिक तौर पर आठवीं नौवीं शताब्दी से पूर्व भारत में जब किसी जातियों का उदय ही नहीं हुआ था तो फिर भ्रामकों का जन्म भी होने का सवाल नहीं है। इसी सच्चाई को झुठलाने हेतु भ्रामक समुदाय अपने काल्पनिक पूर्वज को समय समय पर आठवीं शताब्दी से पूर्व में जाकर पुस्तकों के माध्यम से पैदा करते रहे हैं। इनका कहने का मतलब है कि आठवीं नौवीं शताब्दी से पहले भारत में जो ब्राह्मण समुदाय है उनका अस्तित्व दिखाई नहीं देता है। लेकिन यहाँ पर मैं थोड़ा सा रुकना चाहूँगा। जैसा कि मेरी रिसर्च ये कहती है कि इस बात में सच्चाई कम है, ये सातवीं आठवीं सदी से पहले भी थे, लेकिन पूरे भारत पर इनका वर्चस्व हमें दिखाई नहीं देता था। इसीलिए ये बात कहना कि ये आठवीं सदी से पहले नहीं थे, ये मुझे सही नहीं लगता है। आगे लिखा है, ऐसा भ्रम फैलाने से भ्रमशील समुदाय को एक साथ दो बातों का लाभ होता है। पहला लाभ तो यह होता है कि आठवीं नौवीं शताब्दी के बाद जन्म लेने वाला भ्रमिक समुदाय के जाति वर्ण का सगा संबंधी पूर्व की सम्यक संस्कृति में जाकर प्रत्यारोपित हो जाता है। और भ्रमकों को दूसरा लाभ यह होता है कि सम्यक संस्कृति में मौर्य वंश के जैसे अन्य बलशाली सम्राटों के पल्लू में छुपकर यह समुदाय अपनी झूठी गुणवत्ता को दिखा देता है, जबकि दोनों तथ्य तर्क संगत नहीं हैं। इसीलिए तर्क की कसौटी पर इन जाल फरेबों को कोई भी कसेगा तो धूर्तों द्वारा निर्मित भ्रम का पुलिंदा आसानी से दिख जाएगा। चाणक्य पर निर्मित भ्रम का पुलिंदा को देखते हैं। भ्रमबाजों ने अपनी गपूर्ता वाली आदत की वजह से चाणक्य का इतना बखान कर दिया है कि आज वही उसके गले का फांस बन गया है। जैसे चाणक्य द्वारा चाणक्य नीति और चाणक्य अर्थशास्त्र की जानकारी को काफी प्रमुखता से जग जाहिर करना। अब इस बात की जानकारी तो सभी को है कि चंद्रगुप्त मौर्य या उस समय के रहे अन्य सभी सम्राटों या सभी विद्वानों वाली लिखी जानकारी खुदाई से मिली है। साथ ही उस खुदाई में जो भी लिखित साक्ष्य मिला है वह सारा लिखा हुआ पत्थरों पर मिला है। इस बात से आप सब लोग सहमत हैं कि मौर्य काल का सारा लिखित अभिलेख शिला पर मिला है। फिर चाणक्य का लिखित ज्ञान शिलापट्ट पर कब और कहाँ मिला, इसकी भी जानकारी दी जाए। यहाँ पर कहने का मतलब है कि जो मौर्य काल के लिखित प्रमाण मिले हैं वो पत्थरों पर मिले हैं, लेकिन चाणक्य के बारे में अब तक कुछ नहीं मिला है। और चाणक्य का जो लिखित ज्ञान आज हमारे पास उपलब्ध है वो कहाँ से आया है? क्योंकि मौर्य काल में जितने भी अभिलेख शिलालेख मिले हैं उनमें किसी में भी चाणक्य नाम के किसी व्यक्ति का कोई उल्लेख नहीं है। तो फिर चाणक्य के बारे में जानकारी कहाँ से मिली, इसकी जानकारी दी जाए। यह बात आज पूरे विश्व को मालूम है कि भारत में ईसवी सन से पूर्व जिस किसी ने भी कुछ भी लिखा था वह सभी लिखावट शिलाओं यानी पत्थर पर और धम्म लिपि में लिखा हुआ मिला है। फिर चाणक्य नीति और चाणक्य का लिखा हुआ अर्थशास्त्र शिलाओं पर पूर्व वाले भाषा स्वरूप में आज तक क्यों नहीं मिला? ये यहाँ पर बहुत ही अच्छा जो प्रश्न है इन्होंने उठाया है। लेखक यहाँ पे कहते हैं राजीव पटेल कि मौर्य काल में जो लिखावट है वो पत्थरों पर है, किसी कागज पे नहीं है। और चाणक्य नीति और चाणक्य के द्वारा लिखा हुआ अर्थशास्त्र जिस भाषा स्वरूप में लिखा है और जिस लिपि में लिखा है वो लिपि उस समय थी नहीं, क्योंकि उस समय धम्म लिपि का प्रचलन था।
और धम्म लिपि में ना तो अर्थशास्त्र लिखा है, ना ही चाणक्य नीति लिखी हुई है। जैसे आज कोई कहे कि अशोक के समय में उर्दू चलती थी और सारे ग्रंथ उर्दू में लिखे जाते थे, तो जिन लोगों को इतिहास की जानकारी नहीं है वो लोग इसे स्वीकार कर लेंगे, लेकिन जिन्हें इतिहास की जानकारी है वो इसे कभी स्वीकार नहीं करेंगे। बस भ्रम यहीं से फैल जाता है लोगों के अंदर। अब जिसे जानकारी है वो चाणक्य के बारे में प्रश्न पूछता है, अब जिसे जानकारी नहीं है वो चाणक्य को जैसा बताओगे वो वैसा स्वीकार कर लेगा। मैंने चाणक्य के संबंध में एक सीरियल देखा था। चाणक्य कब थे? चंद्रगुप्त मौर्य के समय में। वहां भी उनका जीवन कटा, फिर बिंदुसार के समय में भी, फिर अशोक के समय में भी। गजब की कहानी दिखाते हैं टीवी सीरियल में, जो पूरे तर्क को ही जिंदा मार देती है। यानी आप एक बात यहाँ पे समझो, मान लो चाणक्य की उम्र चंद्रगुप्त मौर्य के शासन काल में 40 वर्ष रही होगी, मैं कहता हूं 30 वर्ष रही होगी। फिर चंद्रगुप्त मौर्य के बाद बिंदुसार का शासन आता है, बिंदुसार के शासन काल के बाद अशोक का शासन काल आता है। यानी चंद्रगुप्त भी मर गए, बिंदुसार भी मर गए, इसके बाद चाणक्य जिंदा ही रहे अशोक के काल तक। तो यहाँ जो टीवी सीरियल के माध्यम से लोगों को ये बताने का प्रयास किया जाता है कि देखिए अशोक के शासनकाल तक वो जीवित रहे, तो ये पूरी तरह से मिथ्य है। इसीलिए लोग चाणक्य के संबंध में प्रश्न पूछते हैं और उनका प्रश्न पूछना लाजमी है। आगे लिखा है, क्या चाणक्य उस समय का कोई अपवाद व्यक्ति था जो अपने भ्रमिक यानी भूदेव समुदाय के अलौकिक शक्ति का प्रयोग करते हुए शिलाओं की जगह सीधे ईसाबाद के बने कागज और ईसाबाद की विकसित नागरी लिपि द्वारा लेखन कार्य करने लगा था? यानी ये यहाँ पे कहना चाहते हैं कि चाणक्य के पास कोई ऐसी शक्ति थी क्या जो कागज बनने से पहले ही कागज का प्रयोग कर रहा हो और जो नागरी लिपि है उसका विकास होने से पहले ही उसने विकास कर लिया हो और लिखने लगा हो? ऐसा संभव नहीं है। अगर आज कोई व्यक्ति ये कहे कि मैं 1920 में मोबाइल का प्रयोग करता था और 5G internet के माध्यम से 4K quality में वीडियो देखा करता था, तो कोई बात मानेगा? कोई नहीं मानेगा। बस ऐसी ही बात यहाँ पे की जा रही है। मौर्य काल में नागरी लिपि का प्रचलन नहीं था, ये हम सब लोग जानते हैं। हिंदी जब हमें पढ़ाई जाती थी 8वीं, 9वीं, 10वीं, 12वीं में, तब भी इस बात को अच्छे से समझाया जाता था कि नागरी लिपि का जो प्रचलन है वो कब हुआ है। लेकिन फिर भी लोग नागरी लिपि को कोई अशोक से पहले, कोई बुद्ध से पहले, कुछ तो एक करोड़ छियानवे लाख साल पहले स्थापित कर देते हैं। तो अब उनके दिमाग की जो काबिलियत है उसका जो पता है वो यहीं से चल जाता है कि उनके अंदर कितनी क्षमता है सोचने की। जिस लिपि का ही विकास नहीं हुआ है उस लिपि को आप समय से पूर्व बता दो तो कोई भी हंसेगा। यही यहाँ पर इन्होंने कहा है। बात यह है कि भ्रमकों पर कभी-कभी सस्ते नशे का प्रभाव गजब का चढ़ता है। आखिर नशा का प्रभाव नहीं हुआ तो फिर गपोड़ियों को बिना पुरातात्विक साक्ष्य के चाणक्य की जानकारी कैसे हुई? ये भी बात इनकी सही है। आज समग्र मौर्य वंश के कार्यकाल के जितने भी लिखित शिलालेख मिले हैं, उन शिलालेखों में किसी चाणक्य की कहीं कोई चर्चा नहीं मिली है। अगर उन शिलालेखों में चाणक्य की कुछ चर्चा नहीं हुई तो इससे स्पष्ट हो जाता है कि चाणक्य नाम के पात्र को बाद में प्रत्यारोपित करते हुए भ्रम का पुलंदा बनाया गया है। यानी सम्राट अशोक के एक भी शिलालेख में चाणक्य नाम के किसी भी व्यक्ति का कोई उल्लेख दिखाई नहीं देता है। तो फिर जो चाणक्य के बारे में जानकारी है वो कहाँ से आई है? ऊपर मैंने भ्रमकों को सलाह भी दी थी कि तुम लोग दूरदर्शन के माध्यम से ईश्वर की खोज की जगह पर शिलालेख की खोज नाम का एक धारावाहिक बनाओ, उसमें चाणक्य के द्वारा लिखित शिलालेख को शामिल कर लेना, ताकि चाणक्य के द्वारा लिखित अभिलेख की सच्चाई आज सभी लोगों के बीच में आ जाए, जिससे सभी के दिमाग में चाणक्य लीला की सच्चाई का पता चल जाए। यहाँ पर लेखक तंज कस रहे हैं उन लोगों पे जो चाणक्य को एक ऐतिहासिक पात्र मानते हैं और कहते हैं कि चाणक्य के बारे में कोई शिलालेख तो मिला नहीं है, तो दूरदर्शन के माध्यम से जो ईश्वर की खोज नामक धारावाहिक है उसकी जगह पर अभिलेख की खोज नामक धारावाहिक बनाओ और उसमें ये भी दिखाओ कि चाणक्य के संबंध में शिलालेख मिल चुके हैं, ताकि लोगों को इस बात का पता चल सके। उम्मीद करता हूं कि आप लोग भ्रमकों का गपोड़ लीला समझ गए होंगे। फिर भी एक बात की जानकारी दे दूं कि अंग्रेजी सरकार में मिले पुरातत्विक साक्ष्यों के आधार पर जब मौर्य वंश की महानता बताई गई तो अंग्रेजी काल में भ्रमिक समुदाय को अपने गपोड़ ज्ञान पर कुंठा महसूस होने लगी। उस कुंठा से बचने का एक ही उपाय था कि एक नई भ्रमपूर्ण कहानी के पुलिंदे को जन्म देना, जिसमें मौर्य काल का सारा श्रेय उनके सिर पर आ जाए। ऐसे भ्रमिक समुदाय के अंदर यह गुण जन्मजात देखने को मिलता है। आगे लिखा है, भ्रमिक समुदाय को जब किसी भी काल या घटना में अपने आप को स्थापित करना होता है तो सबसे पहले एक लेखक का नाम तय किया जाता है, जिस लेखक का नाम कल्पना द्वारा तय होता है। उस लेखक का वास्तविक जीवन से कोई दूर का संबंध भी नहीं होता है। अब खेल का दूसरा पहलू शुरू होता है। पूर्व काल के किसी महत्वपूर्ण वंश की जानकारी वाली पुस्तक या बौद्ध जातक कथाओं से युक्त कोई भाग को लेकर एक पुस्तक की रचना होती है। अब उस रचना में जिस पात्र को या जिस विषय को स्थापित करना होता है उससे संबंधित उस समय के पात्रों को या वैसे विषय का दो शब्द वर्णन कर दिया जाता है और आगे यह पुस्तक एक स्रोत का काम करना शुरू कर देती है। भ्रमकों द्वारा अभी तक जितनी भी कहानियां बनाई गई हैं सभी में इसी प्रकार से मिथ्य विषय या मिथ्या पात्र या मिथ्या युग का निर्माण करते हुए भ्रम का पुलिंदा तैयार किया गया है। आगे लिखा है, चाणक्य नाम के किरदार को मौर्य के दरबार में बैठाने हेतु दो अज्ञात व्यक्तियों द्वारा अज्ञात काल में जाकर दो पुस्तकों का लेखन होता है, जिसमें एक पुस्तक का नाम महावंश और दूसरे का नाम मुद्राराक्षस है। अब जो पहली पुस्तक महावंश है, उस महावंश पुस्तक का प्रथम लेखन किस काल में हुआ और इसका लेखक कौन था, इसकी सही पुष्टि करने वाला आज कोई नहीं है। ये बात बिल्कुल सही है। जो लोग ऐसा कहते हैं कि महावंश में चाणक्य का उल्लेख है, तो महावंश कब लिखा गया ये पहले हमें पता होना चाहिए। और महावंश में अगर चाणक्य का उल्लेख है तो उसमें चाणक्य को हिंदू नहीं लिखा गया है, तो फिर आपने उसे हिंदू कैसे मान लिया कि ये हमारा हिंदू है? ये भी बात बिल्कुल सही है कि अगर बौद्धों की किसी किताब में अगर कुछ भी लिखा है तो आप उसे अपना कैसे बता सकते हो? अपना तो वही बता सकता है जिसके पूर्वज बौद्ध रहे हों। वही व्यक्ति कह सकता है कि ये हमारे पूर्वज हैं। आगे लिखा है, अब इस पुस्तक पर गौर करें तो पाएंगे कि इसमें सम्राट बिंबिसार से लेकर गुप्त शासक तक का वर्णन किया गया है। इस पुस्तक में सम्यक संस्कृति में रहे सभी सम्राटों और मार्गदाता का वर्णन चमत्कारिक और विकृत करते हुए दिखाया गया है। महावंश में सम्राट अशोक द्वारा अपने निन्यानवे भाइयों की हत्या को दिखाया गया है, तो वहीं भगवान बुद्ध द्वारा श्रीलंका का भ्रमण भी बताया गया है। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि मैंने खुद ही महावंश पे वीडियो बनाया है और महावंश में अधिकतर जो जानकारी है वो अतिशयोक्ति है। जैसे अशोक के बारे में उसमें कहा गया है कि उन्होंने निन्यानवे भाइयों की हत्या की, जो कि बिल्कुल मिथ्य है। उनके जब अभिलेखों का अध्ययन किया जाता है तो उनके भाइयों की वहां पर चर्चा आती है। अब हम एक किताब को सही माने या उनके अभिलेख को सही माने, किताबें तो कभी भी कोई भी लिख सकता है। इसी तरह से किताबों में जो लिखी गई बातें हैं उन्हें जब तक प्रमाणित ना किया जाए तब तक वो सही नहीं होती हैं। महावंश में जो जानकारी दी गई है वो पूरी तरह से सही नहीं है, और अगर आप महावंश में लिखी हुई जानकारी को पूरी तरह से सही मानते हैं तो फिर चाणक्य कोई हिंदू नाम का व्यक्ति नहीं था, क्योंकि चाणक्य को उसमें हिंदू नहीं कहा गया है, ये भी आपको मानना पड़ेगा। और उसमें यह भी लिखा है कि भगवान बुद्ध श्रीलंका गए थे, जबकि ये बात पूरी तरह से सही नहीं है कि भगवान बुद्ध श्रीलंका गए थे, लेकिन उसमें ये बात की चर्चा आई है। महावंश और दीपवंश नाम की जो किताबें हैं, इनका समय भी ठीक वही है जब चाणक्य को भारतीय इतिहास में 1905 में श्याम शास्त्री के द्वारा डाला गया था। आगे लिखा है, आखिर इस पुस्तक में पुरातात्विक साक्ष्यों के विपरीत इतनी बड़ी छेड़छाड़ किस आधार पर की गई, इसका कोई भी प्रामाणिक आधार नहीं दिया गया है। जिस कालखंड के बारे में इसमें चर्चा की गई है उससे यही प्रतीत होता है कि इसका लेखन गुप्त काल के बाद में कभी हुआ होगा। इसके लेखन के काल का अनुमान जो लगाया जा रहा है उसके अनुसार उस समय देश पर हर्षवर्धन या पाल वंश का शासन था और साथ ही उस समय देश में अनेक शिक्षण संस्थान भी कार्यरत थे, जिस वजह से आज गुप्त काल का और अनेक शिक्षण संस्थानों का काफी लिखित साक्ष्य मिला है, लेकिन वह सभी साक्ष्य जमीन के अंदर खुदाई से मिले हैं। फिर महावंश पुस्तक की जानकारी किस उत्खनन से हुई, यह आज तक किसी को नहीं मालूम है। सबसे मजे की बात यह है कि गुप्त काल, वर्धन काल, पाल काल या उस समय के शिक्षण संस्थानों का सभी लेखन ताम्रपत्र, ताड़पत्र के साथ धम्म लिपि की वर्णमाला में है, लेकिन गपोड़ियों द्वारा चाणक्य को स्थापित करने हेतु लिखी गई महावंश पुस्तक कागज पे है। ये बात बिल्कुल सही है कि जब हम पुराने लेख पढ़ते हैं, हर्षवर्धन के समय तक पढ़ते हैं, तो ठीक से उनके लेख आज कोई पढ़ नहीं पाएगा, जबकि आज हमें ये बताया जाता है कि संस्कृत बहुत प्राचीन है। आगे लिखा है, फिर तो पक्के तौर पर कहा जा सकता है कि महावंश नाम की पुस्तक का लेखन का जो समय है वो नौवीं और दसवीं सदी के बाद का है। मैं कह रहा हूं कि नौवीं दसवीं सदी नहीं, अठारहवीं उन्नीसवीं सदी के आसपास का है, उससे पहले का नहीं है। महावंश वस्तुतः श्रीलंका से जोड़कर लिखी गई पुस्तक है। इस पुस्तक के मूल लेखक कौन है, इस बात की जानकारी आज तक किसी ने या किसी को नहीं है। कोई नहीं जानता कि जो महावंश पुस्तक है उसका लेखक कौन है और वो पहली बार कब लिखी गई थी, इस बात की जानकारी किसी के पास नहीं है। लेकिन इस पुस्तक का अनुवाद करवाते हुए पुनः 1942 ईस्वी में हिंदी साहित्य सम्मेलन प्रयाग उत्तर प्रदेश के सहयोग से प्रकाशक बनते हुए पोद्दार प्रसाद गौड़ कायस्थ पाठशाला प्रेस द्वारा मुद्रित करवाया गया था। इस पुस्तक का अनुवादक के रूप में भदंत आनंद कौशलायन का नाम लिखा है। यहाँ आनंद कौशलायन सिर्फ अनुवादक की भूमिका में है, जबकि इस पुस्तक को पहली बार किसने लिखा इसके बारे में आज तक कोई नहीं जानता। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि इस पुस्तक की जो जानकारी है वो बहुत बाद की है और इसमें जो बातें लिखी हैं वो भी बिल्कुल अतिशयोक्ति हैं, टोटली अतिशयोक्ति हैं। आगे लिखा है, अब कहानी को समझें। बृहद पैमाने पर उत्खनन होने के बाद 19वीं शताब्दी में अंग्रेज विद्वान द्वारा पाषाण काल, सिंधु काल, मौर्य काल और गुप्त काल की जानकारी मिलती है, जिसमें मुख्य रूप से मौर्य काल में बृहद bharat और उत्कृष्ट सम्राट की जानकारी प्राप्त होती है। उसके बाद तो देश के भ्रमभाटों के पेट में गुड़गुड़ी चालू हो जाती है। फिर शुरू होती है एक नई कहानी का लेखन करते हुए भ्रम का पुलिंदा बनाने का, जो आज आपके सामने है। दूसरी पुस्तक मुद्राराक्षस है, उसमें भी भ्रम का पुलिंदा देख लेते हैं। मुद्राराक्षस के लेखक का नाम विशाखा दत्त अंकित है, जो एक संस्कृत भाषा में नाटक के रूप में अंकित है। आगे लिखा है, लेकिन विशाखा दत्त द्वारा लिखित मूल रचना की पांडुलिपि अभी तक नहीं मिली है। दूसरी सबसे अहम बात यह है कि इस लेखक की जन्मतिथि और जन्म स्थान कहाँ है, इसकी जानकारी अभी तक किसी को नहीं है। इस लेखक ने अपनी पुस्तक मुद्राराक्षस में लिखित जानकारी को कैसे प्राप्त किया, इसके बारे में भी कुछ नहीं लिखा है। आखिर क्यों? क्योंकि मौर्य काल की सारी जानकारी अंग्रेज विद्वान ने उत्खनन करने के बाद जाना था। इस नाट्य पुस्तक मुद्राराक्षस को 1850 ईस्वी में भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा अनुवाद किया गया था, जिस अनुवादित नाट्य पुस्तक में अंग्रेजी विद्वानों द्वारा दी गई जानकारी का कुछ अंश और स्थापित करने वाले पात्र चाणक्य के बारे में दो शब्द वर्णित हैं। बस यहीं से शुरू होता है एक काल्पनिक पात्र पर भ्रम का पुलिंदा बनना। यानी कोई अगर कहानी कहीं लिखी है तो हमारे देश में क्या करते हैं लोग, उस कहानी को ऐतिहासिक बनाने के लिए उस पर दो चार किताबें लिख देते हैं और उसमें जो पात्र हैं उन पात्रों को ऐतिहासिक बनाने के लिए लोगों को बार-बार उनकी कहानी सुनाई जाती है और दिखाई जाती है, कभी टीवी के माध्यम से तो कभी पुस्तकों के माध्यम से। अगर आप कोई भी झूठी जानकारी बार-बार लोगों के सामने प्रस्तुत करेंगे तो एक पीढ़ी को आप छोड़ दीजिए, दूसरी पीढ़ी उसे स्वतः ही स्वीकार कर लेगी कि ये एक ऐतिहासिक पात्र है, क्योंकि उस पीढ़ी के दिमाग में ये रहेगा कि हमारे पिता भी करते आए हैं, ये कहानी में कोई ना कोई सच्चाई तो होगी, इसीलिए हम भी इसे स्वीकार कर लेते हैं। बस यहीं से एक नाटक का पात्र एक ऐतिहासिक पात्र के रूप में बदलना शुरू हो जाता है। लेकिन जब कोई इतिहास का जानकार व्यक्ति इस पर प्रश्न खड़े करता है तो लोग सबसे पहले उसी पर प्रश्न खड़े करना शुरू कर देते हैं। यही चाणक्य के साथ इतिहास में हुआ है। आगे लिखा है, अब इन्हीं सब पुस्तकों को आधार मानकर भ्रमिक समुदाय के सत्ताधारी तमगा से सुशोभित किसी लेखक का पुस्तक या दैनिक अखबार में संपादकीय लेखन होगा और बस काल्पनिकता की सच्चाई की स्थापना होनी शुरू हो गई समझो। इसके बाद तो ऐसे पात्रों का शैक्षणिक अध्याय में पदार्पण होना निश्चित है। चाणक्य की घटना में भी स्पष्ट तौर पर ऐसा ही किया गया है। ये बात बिल्कुल सही है कि चाणक्य को जिस तरह से इतिहास में डाला गया है वो बहुत सोच समझ के डाला गया है, और जिसने भी डाला है उसे भी अच्छे से ये पता है कि बाद में लोग सवाल पूछेंगे, तो इसीलिए पहले से दो चार किताबें लिख दी जाएं चाणक्य के संबंध में, तो ये कह सकते हैं कि देखिए उस बुक में भी नाम है चाणक्य का। वो सबसे पहले बताया जाता है महावंश और दीप वंश में चाणक्य का उल्लेख मिलता है, जबकि मैं अभी आपको बता चुका हूं कि महावंश और दीप वंश जो हैं वो भी इसी समय लिखे हुए ग्रंथ हैं, वो ज़्यादा पुराने नहीं हैं और उनमें जो जानकारी लिखी है वो पूरी तरह से सच नहीं है। और अगर उन्हीं को आप प्रमाण मान रहे हो तो उसमें जो लिखी बातें हैं उनको भी प्रमाण आपको मानना ही पड़ेगा। जैसे उसमें चाणक्य को हिंदू नहीं लिखा है, न सनातनी लिखा है, न वैदिक लिखा है। अब आपका प्रश्न होगा कि उसमें तो ब्राह्मण लिखा है। ब्राह्मण नहीं, अगर पाली भाषा में होता तो वहां बमण होता, बमण तो बौद्धों में भी होते हैं, ये भी एक प्रश्न खड़ा हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो राजीव पटेल हैं वो केवल प्रश्न पूछ रहे हैं और ये जानने का प्रयास कर रहे हैं कि आपने जो चाणक्य के बारे में जानकारी ली है वो कैसे ली है, क्योंकि मौर्य काल में कोई पुस्तक नहीं लिखी गई है। उस काल में जो लोग लिखते थे वो पत्थरों पे लिखते थे, तो फिर चाणक्य के बारे में जानकारी कैसे हासिल हुई? क्योंकि मौर्यों के किसी भी अभिलेख शिलालेख में चाणक्य नाम के व्यक्ति का कोई उल्लेख नहीं है, ये कह रहे हैं राजीव पटेल। वैसे तो राजीव पटेल ने अपनी इस बुक में बहुत सी बातों का खंडन किया है और कुछ तथ्यों में बहुत मजबूती भी हमें दिखाई देती है, और जो वो प्रश्न पूछ रहे हैं उन प्रश्नों में हमें सच्चाई भी दिखाई देती है कि वो सही हैं, और ये प्रश्न जरूर पूछे जाने चाहिए। अगर यहाँ पर राजीव पटेल कुछ प्रमाण भी देते तो शायद और मजबूती हो जाती। इस वीडियो के अंदर जो जानकारी मैंने दी है, ये जानकारी मैंने नहीं बल्कि राजीव पटेल ने दी है चाणक्य के बारे में। तो उम्मीद है आपको ये चीज़ समझ में आई होगी कि जो चाणक्य के बारे में हमारे इतिहास में बातें की जाती हैं वो एक कहानियां हैं और कहानियों के ही पात्र हैं वो। मुद्राराक्षस को कभी आप पढ़ना, उसमें कहानी ही है, उसमें कोई ऐतिहासिक प्रमाणिकता नहीं है। और मैंने पिछली वीडियो में क्या, मैं हर वीडियो में आपसे कहता हूं कि कहानी कवि की कल्पना होती है, उसमें कोई इतिहास नहीं होता है। अगर आप कविता को इतिहास मानते हो तो अभी आप अबोध बालक हो, परिपक्वता से आपका दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं है। तो उम्मीद है आपको ये चीज़ समझ में आई होगी।